Hello everyone, I am Anuradha Priyadarshini and once again welcome to my channel Current Affairs with Anuradha. आज मैं आप लोग के साथ प्रतियोगिता दर्पण जनवरी 2021 का Sports News डिस्कस करूंगी विथ Detail Explanation. जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं या फिर जिन लोगों ने नहीं देखा है, अभी रिसेंटली मैंने आप लोगों के लिए अप्रैल का मेमोरेबल पॉइंट्स अपलोड किया था। इससे पहले मैंने आप लोगों के लिए जनवरी, फरवरी और मार्च का फुल एक्सप्लेनेशन के साथ प्रतियोगिता दर्पण अपलोड किया था। मैं ऊपर I card में आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। चलिए आज हम लोग Sports News डिस्कस करते हैं। स्पोर्ट्स का सेक्शन किसी भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है और जनवरी के कुछ ऐसे न्यूज़ हैं जो एग्जाम में बहुत फ्रिक्वेंटली आस्क्ड होते हैं। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल बटन को प्रेस करके रखिए ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस होंगे उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। Let's start the video. चलिए हमारा पहला क्वेश्चन है, IPL Trailblazer team clinched the BCCI Women's T20 Challenge title 2020. It defeated defending champion IPL Supernovas. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी recently ICC, ICC and Commonwealth Games ने वुमेन्स की जो क्रिकेट टीम है उसको सीडब्ल्यूजी बर्मिंघम में जो होने वाला है उसके क्वालिफिक उसका क्वालिफिकेशन का क्या प्रोसेस है उसको अनरिवील किया था। बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Greg Barclay elected as ICC independent chairman. और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, डैनिल मेदवेदेव ये रशिया के हैं, clinched first Paris Master men's single title. चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Italy's Jannik Sinner clinched the ATP Sofia Open single title. Sofia is the youngest first time champion on the ATO tour in 12 years. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैनिल रशिया के जो प्लेयर हैं डैनिल मेदवेदेव के बारे में, उन्होंने एटीपी फाइनल सिंगल क्राउन जो है उनके नाम किया था, ये टाइटल उनके नाम हुआ था इस साल का। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, president of handball federation of India कौन बने हैं? तो ए जगन मोहन राव जी जो है उनको अभी रिसेंटली इलेक्ट किया गया है president of handball federation of India. He is the first sport administrator from Telangana to head the handball federation of India. चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वॉलीबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया का प्रेसिडेंट किनको बनाया गया है? तो डॉक्टर अच्युतम सामंत जी जो है वो अभी recently volleyball federation of India के प्रेसिडेंट इलेक्ट किए गए हैं। वहीं अगर आप एथलेटिक फेडरेशन ऑफ इंडिया की बात करेंगे तो आदिरे सुमारीवाला जी जो है उनको भी रिसेंटली री इलेक्ट किया गया है president of athletic federation of India. अगर आप हॉकी इंडिया की बात करेंगे इसके प्रेसिडेंट किस किनको इलेक्ट किया गया है तो ज्ञानेंद्रो निगोम्बम इनको अभी रिसेंटली रियल इनको इलेक्ट किया गया है हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट के रूप में। और ये पहले प्रेसिडेंट है जो कि नॉर्थ ईस्ट रीजन से आते हैं और ये हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट के रूप में चूज किए गए हैं।
चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है एमिला रोमांगा ग्रैंड प्रिक्स 2020 जो है इन्होंने ये किसने अपने नाम किया था, ये टाइटल किसने अपने नाम किया था? तो लुइस हैमिल्टन जो है वो इसके विनर के रूप में इमर्ज किए थे, ये ब्रिटेन के हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है Lewis Hamilton clinched seventh Formula One world champion with his Turkish Grand Prix victory. Lewis Hamilton emerge winner of the Bahrain Grand Prix 2020. Dustin Johnson emerge champion of Augusta Master 2020. वहीं अगर आप देखेंगे तो आर्चरी एसोसिएशन ऑफ इंडिया जो है वो अभी रिसेंटली बैक किया है, got back the central government recognition as the national sports federation after almost 8 year. और हमारा लास्ट क्वेश्चन है आईपीएल से लेकर के। इस बार का आईपीएल टाइटल जो है वो मुंबई इंडियंस ने जीता है और ये पांचवी बार ऐसा हुआ है कि मुंबई इंडियंस ने आईपीएल की ट्रॉफी जो है वो अपने नाम की है। इसी के साथ जनवरी 2021 के जितने भी स्पोर्ट्स के इंपॉर्टेंट न्यूज़ थे वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। किसी भी पॉइंट पर अगर आपको डाउट होगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। एज सुन एज पॉसिबल मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। बेल बटन को प्रेस करके रखिए ताकि मेरे जितने भी अपकमिंग वीडियोस हो उसका नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आए। इस कोविड के टाइम पे stay at home, stay safe. Thank you.